नमस्कार, VKBNews की सबसे खास, सबसे सटीक और महत्वपूर्ण पेशकश देश प्रदेश दुनिया में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मुंबई में स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के दहिसर ब्रांच में दो नकाबपोश बदमाशों ने फिल्मी स्टाइल में डकैती को अंजाम दिया। बदमाश फायरिंग करते हुए ब्रांच में घुसे और एक कर्मचारी को फायरिंग कर हत्या कर दी और ढाई लाख रुपए लूट कर मौके से फरार हो गए। वहीं अभिनेता नसीरुद्दीन शाह ने देश में गृह युद्ध की आशंका जताई है। उन्होंने कहा कि देश में सब कुछ मुस्लिमों को डराने के लिए किया जा रहा है। इसी बीच स्वास्थ्य मंत्री राजेश टोपे ने संकेत दिया है कि राज्य में कोरोना से संक्रमण दर और सक्रिय मरीजों की बढ़ती संख्या को देखते हुए थोड़ी पाबंदियां लगाई जा सकती है। उधर केंद्रीय मंत्री नारायण राणे के बयान को आधार बनाकर पुलिस ने उनके कणकवली स्थित बंगले ओम गणेश के बाहर नोटिस चिपका दिया है और नितेश राणे के बारे में जानकारी मांगी है। इसके अलावा प्रदेश सरकार ने कोरोना के नए ओमिक्रॉन वेरिएंट के खतरे के चलते नागरिकों से इस साल के आखिरी दिन 31 दिसंबर को और 1 जनवरी 2022 को नववर्ष का जश्न घर में ही रहकर सादगी से मनाने की अपील की है। प्रदेश की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
देश की आर्थिक राजधानी मुंबई में दिनदहाड़े बैंक में डकैती करने की वारदात ने कानून व्यवस्था को फिर से चुनौती दे दी है। मुंबई में स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के दहिसर ब्रांच में दो नकाबपोश बदमाश ने फिल्मी स्टाइल में डकैती को अंजाम दिया। बदमाश फायरिंग करते हुए ब्रांच में घुसे और एक कर्मचारी को फायरिंग कर हत्या कर दी और ढाई लाख रुपए लूटकर मौके से फरार हो गए। हालांकि सीसीटीवी में बदमाशों की ये करतूत कैद हो गई है। स्थानीय पुलिस के मुताबिक लुटेरों को पकड़ने के लिए पुलिस की आठ टीमें गठित कर दी गई है और जल्द ही आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया जाएगा। एसबीआई के दहिसर ब्रांच में बुधवार की शाम नकाबपोश बदमाश फिल्मी स्टाइल में फायरिंग करते हुए बैंक में घुस गए। वहां मौजूदा कर्मचारी इधर-उधर भागने लगे। हालांकि कुछ कर्मचारी हालात को समझ ही नहीं पाए। नकाबपोश बदमाश सीधे कैश काउंटर पर पहुंच गए और हवा में फायरिंग करते हुए कैश देने की मांग की। सीसीटीवी में कैद वीडियो में साफ देखा जा सकता है कि महिला कर्मचारी बैठी हुई है। बदमाश हाथ में बंदूक लहराते हुए कैश देने को कहता है। महिला कर्मचारी थोड़ी देर के लिए सहम जाती है। इस दौरान एक बदमाश एक आउटसोर्स कर्मचारी पर फायरिंग कर देता है, जिससे उसकी मौके पर ही मौत हो जाती है। ये देख महिला कर्मचारी डर जाती है और बदमाश वहां से कैश लेकर फरार हो जाते हैं।
अभिनेता नसीरुद्दीन शाह एक बार फिर से चर्चा में है। उन्होंने हाल ही में एक इंटरव्यू दिया है। इंटरव्यू में शाह ने हरिद्वार में धर्म संसद को लेकर विस्तार से बात की, साथ ही मुस्लिमों को एकजुट होने की सलाह भी दी। उन्होंने कहा कि हम 20 करोड़ लोगों के लिए ये मातृभूमि है। हम 20 करोड़ लोग यही के हैं। मुसलमानों को दोयम दर्जे का नागरिक बनाया जा रहा है। हमें अपने बच्चों को बचाना है। मैं मजहब की बात नहीं कर रहा और न ही कभी करता हूँ। देश में अब मजहब तो बहुत आसानी से खतरे में पड़ जाता है। अगर इस तरह का कोई अभियान शुरू होता है तो कड़ा प्रतिरोध होगा और लोगों का गुस्सा फूटेगा। उन्होंने कहा कि देश में जब हिंदुओं की जनसंख्या ज्यादा है तो ये कैसे कहा जा रहा है कि हिंदू खतरे में है। हमें शांति से रहने दीजिए। मुझे पाकिस्तान जाने को कहने वालों से मैं कहता हूँ कि तुम कैलाश क्यों नहीं चले जाते। उर्दू को पाकिस्तानी भाषा बताया जाता है। इतने सालों में राजनीति इतना नीचे कभी नहीं गिरी थी। आज भारत में जन्म लेने वालों का भविष्य क्या है इसका पता नहीं। खैर, चाहे जितनी नफरत फैल जाए, मैं डर कर नहीं भागने वाला। एक दूसरे के धर्म के प्रति असहिष्णुता पैदा की जा रही है। उन्होंने देश में गृह युद्ध की आशंका जताई है। उन्होंने कहा कि देश में सब कुछ मुस्लिमों को डराने के लिए किया जा रहा है। चर्च मस्जिद तोड़े जा रहे हैं। अगर मंदिर तोड़ा जाए तो सोचिए कैसा लगेगा। नसीरुद्दीन शाह का मानना है कि जो लोग मुसलमानों के नरसंहार का आह्वान कर रहे हैं वो देश में गृह युद्ध का आह्वान कर रहे हैं। स्वास्थ्य मंत्री राजेश टोपे ने कहा कि राज्य में कोरोना से संक्रमण दर और सक्रिय मरीजों की बढ़ती संख्या को देखते हुए थोड़ी पाबंदियां बढ़ाने की आवश्यकता है। मुख्यमंत्री अगले दो दिनों में कोविड टास्क फोर्स के साथ बैठक करेंगे। इसके बाद पाबंदियों को बढ़ाने के बारे में उचित फैसला लिया जाएगा। अहमदनगर के एक स्कूल में 80 विद्यार्थी संक्रमित पाए गए हैं। मुख्यमंत्री की मौजूदगी में होने वाली बैठक में इस बारे में चर्चा होगी। विवाह समारोह, पार्टियों और बड़े कार्यक्रमों में भीड़ के जुटान पर नियंत्रण लाना होगा। दिल्ली में अब पहले की तरह पाबंदियां लागू कर दी गई है। राज्य में कोरोना के मरीजों के लिए प्रतिदिन 700 मीट्रिक टन ऑक्सीजन की जरूरत पड़ने पर लॉकडाउन लागू करने का निर्णय छह महीने पहले लिया गया है। लेकिन फिलहाल ऑक्सीजन की ज्यादा जरूरत नहीं पड़ रही है। लेकिन कोरोना संक्रमण के दो गुना होने की दर तेज गति से बढ़ रही है, इसलिए सावधानी बरतने की जरूरत है। राज्य में कोरोना के सक्रिय मरीजों की संख्या बढ़कर बीस हजार पहुंच सकती है। पिछले एक सप्ताह में कोरोना के मरीजों की संख्या में तीन गुना बढ़ोतरी हुई है। कोरोना के ओमिक्रॉन वेरिएंट के एक सौ सड़सठ मामले रिपोर्ट हुए हैं। इसमें से इक्यानवे मरीज ठीक हो चुके हैं। ओमिक्रॉन से एक भी मौत नहीं हुई है। जहां तक टीकाकरण की बात है तो विद्यार्थियों को शिक्षा संस्थानों में जाकर टीका लगाने के लिए विकल्प पर विचार किया जा रहा है। केंद्रीय लघु, सूक्ष्म व मध्यम उद्योग मंत्री नारायण राणे के विधायक बेटे नितेश राणे को पुलिस हत्या की कोशिश के एक मामले में तलाश रही है। इसी सिलसिले में नारायण राणे ने कह दिया कि मैं मूर्ख नहीं हूं जो ये बता दूं कि नितेश राणे कहाँ है। इस बयान को आधार पर बनाकर पुलिस ने अब राणे के कणकवली स्थित बंगले ओम गणेश के बाहर नोटिस चिपका दिया है। उसमें लिखा है कि आपके बयान से ऐसा लगता है कि आपको पता है कि नितेश कहाँ है। ऐसे में या तो नितेश को पुलिस के सामने हाजिर करे या खुद बयान दर्ज कराने पुलिस स्टेशन आए।
सिंधुदुर्ग जिले की कणकवली पुलिस स्टेशन में तैनात इंस्पेक्टर सचिन हुंदलेकर की ओर से जारी नोटिस में कहा गया है कि 28 दिसंबर को पत्रकारों ने आपसे पूछा कि नितेश राणे कहाँ है, तो आपने जवाब दिया कि मैं क्या मूर्ख हूँ जो बता दूं कि नितेश राणे कहाँ है। आपके मीडिया में दिए बयान से साफ पता चलता है कि आपको आरोपी के पते ठिकाने की पूरी जानकारी है। नोटिस मिलते ही आप या तो वंचित आरोपी नितेश राणे को हमारे सामने पेश करें या मामले की जानकारी देने के लिए पुलिस स्टेशन में हाजिर रहे। नोटिस पर नजर पड़ते ही बंगले पर तैनात कर्मचारियों ने उसे हटा दिया। मामले में नारायण राणे ने फिलहाल पत्रकारों से कुछ भी बोलने से इनकार कर दिया है। वहीं गृह राज्य मंत्री शंभूराजे देसाई ने कहा कि आरोपी के बारे में जानकारी हासिल करना ये कानून का हिस्सा है। प्रदेश सरकार ने कोरोना के नए ओमिक्रॉन वेरिएंट के खतरे के चलते नागरिकों से इस साल के आखिरी दिन 31 दिसंबर को और 1 जनवरी 2022 को नव वर्ष का जश्न घर में ही रहकर सादगी से मनाने की अपील की है। राज्य में 31 दिसंबर को ईयर एंडिंग और 1 जनवरी 2022 को नए साल के स्वागत के लिए बंद सभागार में आयोजित कार्यक्रम में आसन क्षमता का 50 प्रतिशत लोगों को मौजूद रहने की अनुमति होगी, जबकि खुली जगहों पर होने वाले कार्यक्रम में उपलब्धता क्षमता का 25 प्रतिशत सीमा तक लोग मौजूद रह सकेंगे। इन स्थलों पर भीड़ को टालने, सामाजिक दूरी का पालन, मास्क और सैनिटाइजर उपयोग सुनिश्चित करने के लिए विशेष ध्यान देना आवश्यक होगा। साथ ही सैनिटाइजेशन की व्यवस्था करनी होगी। राज्य सरकार के गृह विभाग ने इस संबंध में परिपत्र जारी किया है। इसके अनुसार सरकार की तरफ से बीते 25 दिसंबर को जारी धारा 144 के आदेश का 31 दिसंबर और 1 जनवरी के दिन कड़ाई से पालन करना होगा। इसके तहत रात 9 बजे से सुबह 6 बजे तक एक स्थान पर 5 से अधिक व्यक्ति नहीं जुट सकेंगे। नए साल के स्वागत के लिए किसी प्रकार का धार्मिक और सांस्कृतिक कार्यक्रम के आयोजन पर मनाही होगी। जुलूस भी नहीं निकाला जा सकेगा। पटाखों की आतिशबाजी नहीं की जा सकेगी। ध्वनि प्रदूषण के नियमों का कड़ाई से पालन करना होगा। कोरोना के चलते 60 साल से अधिक उम्र वाले नागरिकों और 10 साल से कम आयु वर्ग के बच्चों को सुरक्षा व स्वास्थ्य की दृष्टि से घर से बाहर न निकलने की अपील की गई है।
हैदराबाद के पुराने इलाकों की मस्जिदों में निकाह के लिए लंबी लाइन चल रही है। जी हां, ऐसा इसलिए क्योंकि बाल विवाह निषेध संशोधन विधेयक 2021 कानून बन जाता है तो लड़कियों की शादी की उम्र 21 हो जाएगी। मुसलमान निकाह में इसे कानूनी बाधाएं मान रहे हैं। तो राष्ट्रपिता महात्मा गांधी को गाली देने वाले कथित संत कालीचरण महाराज को गिरफ्तार कर लिया गया है। वहीं यौन अपराधों से बच्चों का संरक्षण करती पॉक्सो अदालत ने अड़सठ वर्षीय व्यक्ति को एक लड़की के यौन उत्पीड़न और गर्भवती करने के लिए तीन गुना उम्र कैद की सजा सुनाई है। इसी बीच कांग्रेस के नवनियुक्त सचिव रंजीत मुखर्जी को लेकर विवाद शुरू हो गया है। कहा जा रहा है कि जिस नेता पर कभी यौन उत्पीड़न के आरोप लगे थे, अब उन्हें पार्टी ने अहम जिम्मेदारी सौंपी है। उधर राकांपा प्रमुख शरद पवार ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की जमकर तारीफ की है।
एक कार्यक्रम में उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की प्रशासन पर अच्छी पकड़ है और यही उनका पक्ष काफी मजबूत है। देश भर की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानें हमारे साथ।
अगर बाल विवाह निषेध संशोधन विधेयक 2021 कानून बन जाता है तो लड़कियों की शादी की उम्र 21 हो जाएगी। मुसलमान निकाह में इसे कानूनी बाधाएं मान रहे हैं। इसी के चलते हैदराबाद के पुराने इलाकों की मस्जिदों में निकाह के लिए लंबी लाइन चल रही है। इस कानून के लागू होने से पहले मुस्लिम निकाह कर लेना चाहते हैं। इन मस्जिदों में जो निकाह हो रहे हैं उनमें दुल्हनों की उम्र 18 से 20 साल के बीच है। अधिकांश की शादी 2022-2023 में किसी समय होनी थी, लेकिन बिल पास होने के डर ने उनके परिवारों में हड़बड़ी है और वह तय तारीख से पहले ही शादी करने की होड़ में है। इलाके के एक स्थानीय नेता ने कहा कि परिवार निकाह करवा रहे हैं ताकि वे तुरंत योजना के लिए आवेदन कर सके और अगले कुछ महीनों में उन्हें सहायता मिल सके। एक बार प्रक्रिया पूरी हो जाने के बाद वह निकाह कर सकते हैं। उन्होंने कहा कि अगले कुछ दिनों तक इलाके में 40 से ज्यादा निकाह होने वाले हैं। मुस्लिम धर्मगुरु और अमरत ए मिल्लत ए इस्लामिया तेलंगाना और आंध्र के अमीर मौलाना जफर पाशा ने कहा कि यह मुस्लिम पर्सनल लॉ में घुसपैठ है। इस्लाम में एक मुस्लिम लड़की यौवन प्राप्त करने के बाद शादी कर सकती है। यदि बिल पारित हो जाता है तो इन लड़कियों की सुरक्षा संबंधी कई मुद्दे होंगे। राष्ट्रपिता महात्मा गांधी को गाली देने वाले कथित संत कालीचरण महाराज को गिरफ्तार कर लिया गया है। एफआईआर दर्ज होने के बाद कालीचरण भागे फिर रहे थे। वह महाराष्ट्र के अकोला के रहने वाले हैं। कालीचरण पर महाराष्ट्र में भी एफआईआर दर्ज हुआ था। रायपुर पुलिस की कई टीमें उनकी गिरफ्तारी के लिए छापेमारी कर रही थी। पुलिस की टीम ने उन्हें खजुराहो से गिरफ्तार किया है। गिरफ्तारी के लिए रायपुर पुलिस ने तीन अलग-अलग टीमें गिरफ्तारी के लिए भेजी गई थी। महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश और दिल्ली में कालीचरण को पुलिस की टीमें तलाश कर रही थी। रायपुर पुलिस की सात सदस्य टीम को खजुराहो में यह कामयाबी मिली है। कालीचरण धर्म संसद में राष्ट्रपिता महात्मा गांधी को गाली देकर फरार चल रहे थे। हालांकि इसके बाद एक वीडियो जारी कर आग उगला था कि मुझे गिरफ्तारी से डर नहीं। इसके बाद रायपुर पुलिस की कई टीमें उनकी गिरफ्तारी के लिए छापेमारी कर रही थी। महाराष्ट्र के अकोला स्थित ठिकानों पर भी छापेमारी हुई थी, मगर वह नहीं मिले थे। सीएम भूपेश बघेल ने भी कहा कि गांधी जी को अपमान करने वाले लोगों को छोड़ा नहीं जाएगा। इसके बाद से ही पुलिस की टीम लगातार छापेमारी कर रही थी। प्रमोद दुबे की शिकायत पर रायपुर पुलिस ने केस दर्ज किया था। कालीचरण महाराज ने कहा था कि मैं गांधी से नफरत करता हूं।
यौन अपराधों से बच्चों का संरक्षण करती पॉक्सो अदालत ने अड़सठ वर्षीय एक व्यक्ति को 2015 में 15 वर्षीय लड़की के यौन उत्पीड़न और गर्भवती करने के लिए तीन गुना उम्र कैद की सजा सुनाई है। कुन्नमकुलम पॉक्सो अदालत ने फैसला सुनाते हुए कहा कि दोषी किसी सहानुभूति का पात्र नहीं है और सजा पूरी होने तक उसे पैरोल नहीं दिया जाएगी। अदालत ने अपने फैसले में कहा कि उसे 20 साल जेल की सजा काटनी होगी, साथ ही डेढ़ लाख रुपए का जुर्माना भी लगाया और वह राशि पीड़िता को देने का आदेश दिया। अदालत ने यह भी कहा कि इसके अलावा पीड़िता कानूनी सेवा प्राधिकरण के माध्यम से मुआवजे के लिए भी पात्र है। अभियोजन पक्ष ने कहा कि आरोपी कृष्णन कुट्टी एक मछली विक्रेता था और नाबालिग लड़की मछली खरीदने के लिए उसके पास आती थी। उसने स्थिति का फायदा उठाते हुए उसका यौन उत्पीड़न किया। बाद में नाबालिग ने 16 साल की उम्र में एक बच्चे को जन्म दिया और डीएनए टेस्ट में भी पुष्टि हुई कि बच्चा कुट्टी का ही है। इसके अलावा 25 गवाहों से पूछताछ की गई और अभियोजन पक्ष ने अधिकतम सजा की मांग की। अदालत ने अभियोजन पक्ष की दलील पर सहमति जताई और संबंधित धाराओं के तहत अधिकतम सजा सुनाई। कानूनी विशेषज्ञों ने कहा कि यह दुर्लभ है कि पॉक्सो मामले में दोषी को तिहरी उम्र की सजा मिल रही है और इस तरह की कड़ी सजा ऐसे जघन्य मामलों में एक निवारक के रूप में काम करेगी। कांग्रेस पार्टी ने हाल ही में तीन सचिव नियुक्त किए, जो सिक्किम, नागालैंड, त्रिपुरा और हिमाचल प्रदेश के लिए पार्टी के सहप्रभारी की भूमिका निभाएंगे। पार्टी की ओर से जारी बयान के मुताबिक सरिता लैतफलांग, रंजीत मुखर्जी और तजिंदर पाल सिंह बिट्टू को अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी का सचिव नियुक्त किया गया है। नई नियुक्तियों में रंजीत मुखर्जी के नाम को लेकर विवाद शुरू हो गया है। कहा जा रहा है कि जिस नेता पर कभी यौन उत्पीड़न के आरोप लगे थे, अब उन्हें पार्टी ने अहम जिम्मेदारी सौंपी है। इकतालीस साल के रंजीत मुखर्जी ने साल 2020 में उस वक्त अपने पद से इस्तीफा दिया था जब उनके खिलाफ आंतरिक जांच हुई थी। राज्यसभा सदस्य राजीव गौड़ा ने यह जांच की थी। राजीव गौड़ा पार्टी के रिसर्च डिपार्टमेंट के प्रमुख हैं और मुखर्जी इसके सदस्य भी हुआ करते थे। दरअसल एनएसयूआई की एक महिला सदस्य ने रंजीत मुखर्जी के खिलाफ लिखित शिकायत दर्ज कराई थी। इसके अलावा एक अन्य सदस्य ने भी मुखर्जी पर साल 2018 के विधानसभा चुनाव के दौरान गलत व्यवहार करने का आरोप लगाया था। हाल ही में मुखर्जी को पार्टी में अहम जिम्मेदारी सौंपे जाने पर महिला ने अपनी आवाज उठाई है। भारतीय जनता पार्टी की धुर विरोधी राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी के चीफ शरद पवार ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की जमकर तारीफ की है।
एक कार्यक्रम में उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की प्रशासन पर अच्छी पकड़ है और यही उनका पक्ष काफी मजबूत है। एक बार जब वह कोई कार्य करते हैं तो वह इसे पूरा करना सुनिश्चित करते हैं, बहुत प्रयास करते हैं और काम पूरा करने के लिए पर्याप्त समय देते हैं। मोदी के पास अपने सहयोगियों को साथ ले जाने का एक अलग तरीका है और वह शैली मनमोहन सिंह जैसे पूर्व प्रधानमंत्रियों में नहीं थी। पवार ने कहा कि मेरी और तत्कालीन प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह की राय थी कि तत्कालीन गुजरात के मुख्यमंत्री नरेंद्र मोदी के खिलाफ प्रतिशोध की राजनीति नहीं की जानी चाहिए। जब मोदी गुजरात के सीएम थे, मैं केंद्र में था। जब पीएम सभी मुख्यमंत्रियों की बैठक बुलाते थे तो मोदी भाजपा शासित राज्यों के सीएम के एक समूह का नेतृत्व करते थे और केंद्र पर हमला करते थे। उन्होंने कहा कि तो ऐसी स्थिति में मोदी को कैसे जवाब दिया जाए, इस पर रणनीति बनाई जाती थी। मेरे अलावा यूपीए सरकार में कोई अन्य मंत्री नहीं था जो मोदी से बातचीत कर सके, क्योंकि वह मनमोहन सिंह सरकार पर लगातार हमला करते थे। मैं बैठकों में कहा करता था कि हमें यह नहीं भूलना चाहिए कि वह एक राज्य के सीएम है और लोगों ने उन्हें जनादेश दिया है। अगर वह यहाँ मुद्दों के साथ आ रहे हैं तो यह सुनिश्चित करना हमारा राष्ट्रीय कर्तव्य है कि मतभेदों का समाधान हो और इस हित में उनके राज्य के लोग प्रभावित नहीं हैं। तत्कालीन पीएम मनमोहन सिंह ने मेरी राय का समर्थन किया था।
ब्रिटिश महिला गिलेन मैक्सवेल को टीनेज की लड़कियों को बहला फुसलाकर उनका यौन शोषण करवाने के मामले में उम्र कैद की सजा सुनाई गई है। तो भारत के राफेल फाइटर जेट से घबराई पाकिस्तान की इमरान खान सरकार ने अपने ही सांसद का विरोध दरकिनार करते हुए चीन से 25 जे टेन लड़ाकू विमानों की एक पूरी स्क्वाड्रन खरीद ली है। वहीं कोरोना महालहर के बीच WHO के मुखिया ने चेतावनी दी है कि ओमिक्रॉन और डेल्टा वेरिएंट दुनिया में कोरोना वायरस संक्रमण के मामलों की सुनामी ला सकते हैं। इसी बीच चीनी कर्ज में डूबे श्रीलंका के सेंट्रल बैंक के गवर्नर ने भारत से पेट्रोलियम इंपोर्ट के लिए 50 करोड़ डॉलर की क्रेडिट लाइन मांगी है। उधर लोकतंत्र समर्थकों पर चीन की दना, दमनात्मक कार्रवाई जारी है। वहां के एक पूर्व संपादक तथा एक मौजूदा संपादक समेत कुल सात लोगों को गिरफ्तार किया गया है, जिनमें चार महिलाएं भी हैं। दुनिया की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
ब्रिटिश महिला गिलेन मैक्सवेल को किशोरावस्था की लड़कियों को बहला फुसला कर उनका यौन शोषण करवाने के मामले में उम्र कैद की सजा सुनाई गई है। मैक्सवेल नाबालिग बच्चियों को अमेरिकी अरबपति जेफरी एपस्टीन के पास भेजा करती थी। एक महीने की सुनवाई में अमेरिकी अदालत ने मैक्सवेल को यौन अपराध का दोषी पाया और कड़ी सजा दी। एपस्टीन ने 2019 में खुदकुशी कर ली थी। मैक्सवेल कभी उसकी गर्लफ्रेंड हुआ करती थी। अदालत में चार पीड़ित महिलाओं ने 1990 और 2000 के शुरुआती दशक में अपने शारीरिक शोषण की दास्तां बताई। उन्होंने बताया कि मैक्सवेल किस तरह 14 साल की लड़कियों को भी बहलाकर एपस्टीन के फ्लोरिडा, न्यूयॉर्क और न्यू मैक्सिको वाले महलों में भेजा करती थी।
वकीलों ने अदालत में मैक्सवेल के खिलाफ पूरे पाँच दिनों तक दलील दी और सबूत पेश किए। फैसला पढ़े जाते वक्त काले रंग का मास्क पहने मैक्सवेल अपने भाई बहनों के साथ अदालत में मौजूद थी। अदालत को इस बात के पक्के सबूत सौंपे गए कि मैक्सवेल ने न केवल कम उम्र की लड़कियों को बहला फुसलाकर सेक्स के लिए तैयार करती थी, बल्कि कई बार उनके यौन शोषण के वक्त एपिस्टन का साथ भी देती थी। एपिस्टन को 2006 में फ्लोरिडा से एक चाइल्ड सेक्स केस में गिरफ़्तार किया गया था। तब से आम लोगों की इस केस में खूब दिलचस्पी रही है। भारत के राफेल फाइटर जेट से घबराई पाकिस्तान की इमरान खान सरकार ने अपने ही सांसद का विरोध दरकिनार करते हुए चीन से 25 जे 10 लड़ाकू विमानों की एक पूरी स्क्वाड्रन खरीद ली है। चीन का दावा है कि जे टेन सी विमान दुनिया के सर्वश्रेष्ठ लड़ाकू विमानों में से एक है, लेकिन खुद पाकिस्तान के एक सांसद इसकी क्षमता पर गंभीर सवालिया निशान लगा चुके हैं। माना जा रहा है कि चीन के दबाव में आकर पाकिस्तान ने इस डील को मंजूरी दी है। चीन का जे टेन सी लड़ाकू विमान हर तरह के मौसम में उड़ान भरने में सक्षम माना जाता है। चीन ने साल 2006 में इस लड़ाकू विमान को अपने बेड़े में शामिल किया था। इतने सालों में यह सिंगल इंजन वाला विमान चीन की वायुसेना की रीढ़ बन चुका है। जापान के रक्षा मंत्रालय का अनुमान है कि चीन अभी चार सौ अड़सठ जे टेन सी विमान उड़ा रहा है। विशेषज्ञों के मुताबिक चीन का यह विमान अमेरिका के एफ़ सिक्सटीन विमान की तरह ही है। पाकिस्तान के पास अमेरिका में बने एफ़ सिक्सटीन श्रेणी के लड़ाकू विमानों का एक बेड़ा पहले से ही मौजूद है। पाकिस्तान के एक सीनेटर और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ गुट के नेता डॉक्टर अफनान उल्लाह खान ने टेन सी को खरीदने का विरोध किया है। उन्होंने कहा कि चीनी विमान को खरीदने का लॉजिक समझ नहीं आ रहा है। कोरोना महालहर के बीच WHO के मुखिया टेड्रोस अधनम घेब्रेयेसस ने चेतावनी दी कि ओमिक्रॉन और डेल्टा वेरिएंट दुनिया में कोरोना वायरस संक्रमण के मामलों की सुनामी ला सकते हैं। उन्होंने कहा कि इतने ज़्यादा संक्रमण के मामले आने से दुनिया में स्वास्थ्य सेवाओं पर बहुत ज़्यादा दबाव आ जाएगा। हालाँकि उन्होंने उम्मीद जताई कि दुनिया जल्द ही इससे उभर जाएगी। इसी बीच अमेरिका में कोरोना के रिकॉर्ड मामले सामने आ रहे हैं और यह आंकड़ा दो लाख बासठ हजार तक पहुँच गया है। विश्व स्वास्थ्य संगठन के प्रमुख ने कहा कि यह कोविड 19 के ओमिक्रॉन और डेल्टा वेरिएंट के मिलने से संक्रमण के मामलों की सुनामी आने की आशंका को लेकर चिंतित है। WHO के आंकड़े के अनुसार दुनिया भर में पिछले सप्ताह सामने आए कोविड 19 के मामलों की संख्या उससे पहले के सप्ताहों की तुलना में 11 प्रतिशत अधिक हो गई है और अमेरिका महाद्वीपीय देशों में सर्वाधिक बढ़ोतरी देखी गई है। दक्षिण अफ्रीका में पिछले महीने सबसे पहले सामने आए वायरस के इस स्वरूप का संक्रमण अमेरिका और यूरोप के हिस्सों में फैलता जा रहा है, जबकि WHO के एक सौ चौरानवे सदस्य देशों में से बयानवे देश इस साल के अंत तक अपनी 40 प्रतिशत आबादी का टीकाकरण कराने के लक्ष्य को पूरा नहीं कर पाए हैं।
श्रीलंका के सेंट्रल बैंक के गवर्नर अजीत निवार्ड कैब्राल ने बताया कि श्रीलंका ने आर्थिक संकट से निपटने के लिए जरूरी इंपोर्ट के लिए एक अरब डॉलर की क्रेडिट लाइन और भारत से पेट्रोलियम इंपोर्ट के लिए 50 करोड़ डॉलर की क्रेडिट लाइन मांगी है। भारतीय रिजर्व बैंक की ओर से सार्क वित्त व्यवस्था के तहत 40 करोड़ डॉलर की अदला बदली सुविधा के लिए बातचीत चल रही है। कैब्राल ने बताया कि भारतीय कॉरपोरेट्स के लिए निवेश के कई अवसर है। श्रीलंका की रणनीतिक भौगोलिक स्थिति और मजबूत समुद्री संपर्क को देखते हुए एक स्प्रिंग बोर्ड होगा। याद रहे, श्रीलंका कोविड के बाद एक आर्थिक संकट और चीन से भारी उधारी के कारण बढ़ते कर्ज से जूझ रहा था। चीन द्वारा निर्मित उर्वरकों को गुणवत्ता के आधार पर अस्वीकार करने के बाद भारत ने हाल ही में द्वीप के किसानों के लिए उर्वरकों के साथ श्रीलंका को उबार लिया। अधिकारियों ने बताया था कि भारत से ऊर्जा सुरक्षा पैकेज और मुद्रा स्वैप के साथ साथ तत्काल आधार पर श्रीलंका के खाद्य और स्वास्थ्य सुरक्षा पैकेज का विस्तार करने और भारतीय निवेश को आगे बढ़ाने की उम्मीद है। उदय गमनपिला ने भी कहा कि उनका देश इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन को रणनीतिक रूप से पट्टे पर दिए गए द्वितीय विश्व युद्ध के निन्यानवे तेल भंडारण टैंकों को फिर से हासिल करने के लिए भारत के साथ बातचीत पूरी करने के करीब है। लोकतंत्र समर्थकों पर चीन की दमनात्मक कार्रवाई जारी है। वहां के एक पूर्व संपादक तथा एक मौजूदा संपादक समेत कुल सात लोगों को गिरफ्तार किया गया है, जिनमें चार महिलाएं भी हैं। साथ ही संस्थान से जुड़ी संपत्तियों को भी जब्त कर लिया। पुलिस के अनुसार उनके आवासों पर भी तलाशी ली जा रही है। प्रशासन का दावा है कि यह कार्रवाई राजद्रोह और उकसावे संबंधी सामग्री प्रकाशित करने के आरोप में की गई है। पुलिस के मुख्य सचिव जॉन ली ने कहा कि पत्रकारिता को हथियार बनाकर सुरक्षा के खिलाफ इस्तेमाल नहीं किया जा सकता। छापेमारी के दौरान करीब 200 से अधिक पुलिसकर्मी मौजूद थे। कार्रवाई से पहले अखबार स्टैंड न्यूज ने अपने फेसबुक पेज पर एक लाइव प्रसारण किया। इसमें बताया कि पुलिस डिप्टी असाइनमेंट संपादक रॉनसन चेन के घर के बाहर दरवाजे पर खड़ी है। इस वीडियो में अधिकारी यह कहते देखे गए कि उनके पास घर की तलाशी का वारंट है। चर्चित एप्पल डेली के बाद स्टैंड न्यूज हांगकांग की दूसरी ऐसी लोकतंत्र समर्थित मीडिया कंपनी है जिसे निशाना बनाया गया है। इसी साल जून में राष्ट्रीय सुरक्षा कानून के तहत एप्पल डेली की संपत्ति को फ्री कर दिया गया था। इसके बाद इसे बंद करना पड़ा। हालांकि इस कार्रवाई को लेकर लोगों में रोष भी है, लेकिन कोई भी कुछ कहने से इनकार कर रहा है।
तो आज की इस खास पेशकश में बस इतना ही। आपसे कल फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKBNews. नमस्कार।